Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजस्थान में 1857 की क्रांति से संबंधित 2021 तक विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए टॉप 100 प्रश्न आज मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, ये 100 प्रश्न आपकी परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है, एकदम नए प्रश्न है। राजस्थान के इतिहास में 1857 की क्रांति का जो टॉपिक है वो सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक माना जाता है। दोस्तों, हर परीक्षा के अंदर दो प्रश्न है वो 1857 की क्रांति से संबंधित जरूर पूछे जाते हैं। अगर आप वो दो प्रश्न सही करना चाहते हैं तो दोस्तों इन 100 प्रश्नों को ध्यान से देखना, इससे आपका टॉपिक है वो पूरा का पूरा क्लियर भी हो जाएगा। और अगर आपने पिछली और कई क्लासें हैं वो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, टॉपिक वाइज टॉप क्वेश्चन के नाम से आपको वहाँ फोल्डर मिल जाएगा, तो आप वहाँ जाकर पिछली क्लासें वो जरूर देखें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, पहला प्रश्न, 1857 में कोटा के विद्रोह का नेता कौन था? बताइए दोस्तों। मैं आपको बता दूं कि 1857 की क्रांति की जो शुरुआत है वो नसीराबाद से हुई थी और राजस्थान में दोस्तों छह सैनिक छावनियां थी। कौन कौन सी? तो दोस्तों नसीराबाद, नीमच, देवली, एरिनपुरा, ब्यावर और खेरवाड़ा। ये छह सैनिक छावनियां थी जिसमें ब्यावर और खेरवाड़ा के अंदर दोस्तों क्या है, क्रांति नहीं हुई थी। यह आपको इसमें विशेष तौर पर इसमें याद रखना है। दोस्तों देखिए, विद्रोह का नेता 1857 की क्रांति में कोटा का नेता कौन था? कोटा में क्रांति हुई थी दोस्तों 15 अक्टूबर 1857 को। कब हुई थी? 15 अक्टूबर 1857 को दोस्तों ये क्रांति हुई थी। और यहाँ पर जो क्रांति का जो नेतृत्व है वो दोस्तों जयदयाल व मेहराब खान ने किया था। तो यहाँ पे देखिए मेहराब खान तो दे नहीं रखा, जयदयाल दे रखा है, तो अपना इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें सेकंड नंबर का प्रश्न है, मेवाड़ भील कॉर्प किस वर्ष स्थापित की गई थी? मेवाड़ भील कॉर्प किस वर्ष स्थापित की गई थी? कॉलेज व्याख्याता परीक्षा में यह प्रश्न पूछा गया है। इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों ये 1841 में दोस्तों स्थापित की गई थी मेवाड़ भील कॉर्प की स्थापना। ठीक है, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। तीन नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, राजस्थान में पहला स्थान था जहां 1857 का विद्रोह शुरू हुआ था। बताइए राजस्थान में पहला विद्रोह कहां पर हुआ था? तो दोस्तों ये हुआ था नसीराबाद में। कहां पर हुआ था? नसीराबाद में। कब हुआ था? तो दोस्तों 28 मई अठारह को ये राजस्थान में पहला विद्रोह हुआ था नसीराबाद में। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। और पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री ने ये क्रांति की थी, ये एक है दोस्तों पैदल सेना थी, ठीक है। और बाद में फिर क्या हुआ, शुरुआत तो की थी पंद्रहवा पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री ने, उसके बाद में तीसवीं नेटिव इन्फेंट्री है वो भी दोस्तों इसके साथ में आकर जुड़ जाती है, ठीक है। और दोस्तों इन्होंने क्या किया था कि कुछ अंग्रेज अधिकारी थे जैसे कि के वेनी, न्यूब्रो, स्पॉटिसवुड, इनको क्या किया था, मार दिया था, ठीक है। तो यहां पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। और राजस्थान पुलिस कांस्टेबल परीक्षा 2020 में यह प्रश्न पूछा गया था। चार नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, किस वर्ष में आवा का युद्ध हुआ था? आवा का युद्ध है वो कब हुआ था? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें ये हुआ था अठारह सौ सत्तावन में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर अठारह सौ सत्तावन में। आगे देखिए इसमें अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के समय मारवाड़ में निम्नलिखित में से किस देवी की मूर्ति प्रेरणा स्रोत थी? बताइए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये दोस्तों। यहाँ पे सीधा सा पूछा गया है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मारवाड़ में दोस्तों किस कुलदेवी की पूर्ति, किस कुलदेवी की मूर्ति है वो प्रेरणा स्रोत थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें सुगाली माता। तो यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए सुगाली माता के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूं। देखिए सुगाली माता के दस सिर, कितने सिर? दस सिर और चौपन क्या थे? हाथ थे। यह आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। दस सिर चौवन हाथों वाली काले संगमरमर की यह मूर्ति है जिसे अंग्रेजों ने अजमेर के राजपुताना म्यूजियम में रखा था और कालांतर में पाली के बांगड़ म्यूजियम में इसको रख दिया गया है। यह आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है अपना इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर सुगाली माता। और दोस्तों देखिए राजस्थान धरोहर संरक्षण एवं प्रोन्नति प्राधिकरण ने दोस्तों 2014 में यह घोषणा की थी कि इस मूर्ति को आहवा गांव में स्थापित किया जाएगा, ठीक है। और दोस्तों इसके अध्यक्ष हैं वो ओंकार सिंह लाखावत हैं और यह प्राधिकार है वो 2016 में बना, सॉरी 2006 में बना था। यह आपको इसमें थोड़ा सा याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। सिक्स नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, राजपूत राज्यों से संधि करने वाला अंग्रेजों के तरफ से अंग्रेज अधिकारी कौन था? बताइए। राजपूत राज्यों से संधि करने वाला अंग्रेजों की तरफ से अधिकारी कौन था? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों कौन था? तो वो था चार्ल्स मेटकॉफ। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर चार्ल्स मेटकॉफ। सात नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, कौन सी कौन से पोलिटिकल एजेंट जोधपुर में अठारह सौ सत्तावन के विप्लव में मारे गए हैं? बताइए।
कौन से पॉलिटिकल एजेंट जोधपुर में 1857 के विप्लव में मारे गए? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों मेक मोशन। तो यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, मेक मोशन। याद रखना, बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये, मेक मोशन, ठीक है। तो यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। लाइब्रेरियन 2020 में यह प्रश्न पूछा गया था। आगे देखिए, वह स्थान जहां अहुआ के ठाकुर कुशाल सिंह ने अपना अंतिम समय व्यतीत किया था, वह स्थान कौन सा है? बताइए। वह स्थान जहां अहुआ के ठाकुर कुशाल सिंह ने अपना अंतिम समय व्यतीत किया, वह स्थान कौन सा था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उदयपुर। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, उदयपुर, ठीक है। देखिए first grade RPSC first grade में ये प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। आगे देखिए, इसमें 1857 के विद्रोह के प्रति मेवाड़ के महाराणा की क्या नीति थी? 1857 के विद्रोह के प्रति मेवाड़ के महाराणा की क्या नीति थी? तो दोस्तों क्या नीति थी? तो दोस्तों अंग्रेज को, अंग्रेजों को सहयोग करने की नीति थी, अंग्रेजों को सहयोग करने की नीति अपनाई थी दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है अपना बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए, इसमें 10 नंबर का प्रश्न है, 1857 के विद्रोह के प्रति मेवाड़ के महाराणा की क्या नीति थी? मेवाड़ के महाराणा की क्या नीति थी? देखिए अलग अलग परीक्षा में अलग अलग प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। जो ऊपर वाला जो प्रश्न था वो दोस्तों आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड में पूछा गया था, मैं अपनी मन मर्जी से नहीं ला रहा दोस्तों, ये प्रश्न रिपीट हुआ है। देखिए फर्स्ट ग्रेड में ये प्रश्न पूछा गया था और उसके बाद में यही प्रश्न दोस्तों जूनियर अकाउंटेंट एग्जाम 2013 में ये प्रश्न पूछा गया था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अंग्रेजों को सहयोग करने की नीति अपनाई थी मेवाड़ के महाराणा ने। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, 1857 की क्रांति के परिणामों के स्वरूप निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो कौन सा कथन है वो इसमें सत्य नहीं है? यहां पर देखिए दोस्तों, ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त हो गया, बिल्कुल सही है। गोद निषेध प्रथा का उन्मूलन हुआ, बिल्कुल सही है दोस्तों। पेशवा का पद समाप्त किया गया, बिल्कुल सही है। उच्च जाति के हिंदुओं को सरकारी सेवा में प्राथमिकता, ये दोस्तों अपना इसमें क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा, ठीक है। ऐसा कोई, ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। तो यहां पर देखिए ए बी सी ये तो तीनों सही है, लेकिन चौथा अपना इसमें क्या दे रखा है? गलत दे रखा है। यहां पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, याद रखना, अच्छा प्रश्न है। आगे देखिए दोस्तों, अपना इसमें बारह नंबर का प्रश्न है, किसने 1857 के विद्रोह को सभ्यता व बर्बरता के बीच युद्ध कहा है? बताइए, किसने 1857 के विद्रोह को सभ्यता व बर्बरता के बीच युद्ध कहा है? किसने कहा है ये? तो ये कहा है दोस्तों टी आर होम्स ने। किसने कहा है? टी आर होम्स ने कहा है। तो यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें, ठीक है। ये संस्कृत आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड का जो एग्जाम लगी थी संस्कृत की, उसमें यह प्रश्न पूछा गया था 2020 में। टी आर होम्स इसका राइट आंसर। आगे देखिए, कंपनी अधिकारी जिसकी 1857 की क्रांति में हत्या कर दी गई थी वह था, बताइए। कंपनी अधिकारी जिसकी 1857 की क्रांति में हत्या कर दी गई थी वह था, वह कौन था? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों मेजर बटन। तो यहाँ पर इसमें डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, मेजर बटन। याद रखना, अच्छा प्रश्न है ये भी दोस्तों। आपको पता होना चाहिए कि जो सैनिक क्रांतियां हुई थी, ठीक है, जो उसमें पॉलिटिकल एजेंट कौन-कौन था वो आपको थोड़ा पता होना चाहिए, तो आप ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। यहाँ पर मेजर बटन इसका राइट आंसर, डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें 14 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्न में से किन दो अफसरों की हत्या 15 अक्टूबर 1857 को कोटा की विद्रोही राजकीय सेना ने की थी? दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था कोटा में विद्रोह हुआ था 15 अक्टूबर 1857 को, और इसमें दोस्तों किस किस की मृत्यु हो गई थी? तो दोस्तों यहां पर देखिए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों एक तो डॉक्टर सेडलर और एक मेजर बटन, ठीक है। डॉक्टर सेडलर और मेजर बटन की दोस्तों क्या कर दी गई थी? हत्या कर दी गई थी। बाकी मॉरिसन और कैप्टन सोवर्स ये इनकी हत्या नहीं की गई थी। यहाँ पर 2 और 3 है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि बी नंबर का ऑप्शन है वो इसका अपना इसमें बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें 1857 के विप्लव के दौरान निम्न विद्रोह स्थलों को विद्रोह फैलने के अनुसार कालक्रमणिक, कालक्रमणिक रूप में व्यवस्थित कीजिए। तो दोस्तों कालक्रमणिक व्यवस्था अपने को यहाँ पर करनी है इनकी कालक्रमानुसार। देखिए सबसे पहले विद्रोह फैला था दोस्तों मेरठ में, मेरठ के बाद में फैला था दोस्तों बरेली में, बरेली के बाद में झांसी में, और फिर कोटा में ये विद्रोह फैला था। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें 1 2 3 4, चारों ही इसमें क्या है सही है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर एक ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 16 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, 10 मई 1857 को मेरठ में कौन सा अफसर कमांडर कर रहा था जब सिपाहियों ने क्रांति का ऐलान किया था? बताइए, 10 मई 1857 को मेरठ में कौन सा अफसर कमांड कर रहा था जब सिपाहियों ने क्रांति का ऐलान किया? आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड में यह प्रश्न पूछा गया है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो था दोस्तों जनरल, यहां पे देखिए हाइट है, इसकी जगह आप इसको काट के ह्यूट कर लेना, ह्यूट, ठीक है, ह्यूट कर लेना। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जनरल ह्यूट इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए सत्रह नंबर का प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत के समय उदयपुर में ब्रिटिश रेसिडेंस एजेंट कौन था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत के समय उदयपुर में ब्रिटिश रेसिडेंस एजेंट कौन था? यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कैप्टन सोवर्स। तो यहां पर सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, कैप्टन सोवर्स। आगे देखिए इसमें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का महत्वपूर्ण परिवर्तन क्या रहा, बताइए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो महत्वपूर्ण परिवर्तन है वो क्या रहा, वो अपने को यहां पर क्या करना है, बताना है। दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए कंपनी से क्राउन को शक्ति का स्थानांतरण हो गया था। कंपनी से क्राउन को यानी कि ब्रिटिश ताज के समक्ष सारी शक्तियों का स्थानांतरण हो गया था। यहां पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों अपना इसमें डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेज एवं जोधपुर राज्य की संयुक्त सेना को किसने पराजित किया था? अच्छा प्रश्न है दोस्तों, बताइए। यहां पे प्रश्न पूछा गया है कि दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेज व जोधपुर राज्य की संयुक्त सेना को किसने पराजित किया था? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों किसने, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ठाकुर कुशाल सिंह ने। तो यहां पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठाकुर कुशाल सिंह ने। आगे देखिए इसमें बीस नंबर का प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के दौरान लिखित पुस्तक मांझा प्रवास के लेखक हैं, बताइए। आरटेट में यह प्रश्न पूछा गया था दो हज़ार ग्यारह में। अठारह सौ सत्तावन के दौरान लिखित पुस्तक मांझा प्रवास के लेखक हैं तो वो कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है विष्णु भट्ट गोडसे, विष्णु भट्ट गोडसे। तो इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, विष्णु भट्ट गोडसे, ठीक है। आगे देखिए इसमें इक्कीस नंबर का प्रश्न, कथन ए और कारण आर दिया गया है। यहां पर देखिए दोस्तों कौन सा सही है अपने को बताना है। देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति असफल रही, कथन ए में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति असफल रही। कारण देखिए, ब्रिटिश शासन के विरुद्ध जमींदारों, राजाओं व भूस्वामी की भूस्वामियों के नेतृत्व में राजनीतिक प्रतिरोध सफल नहीं हो सकता था। दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है, इसलिए ए और आर दोनों सही है और आर एक का दोस्तों सही स्पष्टीकरण भी करता है। तो यहां पर अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है हो जाएगा। आगे देखिए इसमें बाईस नंबर का प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय आवा के ठाकुर कुशाल सिंह को मेवाड़ के किस स्थान के सामंत ने यहाँ अपने यहाँ शरण दी थी? बताइए। ये तो प्रश्न अच्छा प्रश्न है और आपको पता भी होना चाहिए दोस्तों। जो आवा के ठाकुर कुशाल सिंह थे, ठीक है, इनको मेवाड़ के किस स्थान के सामंत ने अपने यहाँ शरण दी थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों देखिए कोठारिया के सामंत थे, ठीक है, जिनका नाम था दोस्तों जोध सिंह, ठीक है। उन्होंने दोस्तों क्या किया था, इनको शरण दी थी। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। और आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड 2011 में यह प्रश्न पूछा गया है। आगे देखिए इसमें तेईस नंबर का प्रश्न है, ब्रिटिश संसद ने किस वर्ष कानून पास कर ईस्ट इंडिया कंपनी के सारे अधिकार छीन लिए थे? बताइए दोस्तों, ब्रिटिश संसद ने किस कान, किस वर्ष कानून पास कर ईस्ट इंडिया कंपनी के सारे अधिकार छीन लिए थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अठारह सौ अट्ठावन में। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर अठारह सौ अट्ठावन में। आगे देखिए, भारत में स्वतंत्र प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन का कानपुर में नेतृत्व किसने किया था? तो कानपुर में कानपुर में नेतृत्व किसने किया था? तो ये किया था दोस्तों नाना साहब ने। किसने किया था? नाना साहब ने नेतृत्व किया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का कानपुर में। तो यहाँ पर इसमें सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कोटा का शासक था। कोटा का शासक कौन था? तो दोस्तों महाराव राम सिंह द्वितीय। महाराव राम सिंह द्वितीय ये दोस्तों कोटा का शासक था और कोटा में विद्रोह हुआ था, ठीक है। इसकी वजह से दोस्तों क्या हुआ था कि राम सिंह सेकंड की तोपों की सलामी घटाकर पंद्रह से ग्यारह कर दी गई थी, क्योंकि अंग्रेज है वो बर्टन की हत्या को रोकने के प्रयास नहीं करने से नाराज थे, इसलिए दोस्तों इनकी जो तोपों की जो सलामी है वो घटाकर पंद्रह से ग्यारह कर दी गई थी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। और दोस्तों यहाँ पे देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो कोटा के जो क्रांतिकारी थे इन्होंने दोस्तों राम सिंह सेकंड को बंदी बना लिया था, ठीक है। और दोस्तों बर्टन की हत्या की जिम्मेदारी वाले एक पत्र पर इनके जबरदस्ती हस्ताक्षर भी ले लिए थे, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। और जो पोर्टिकल एजेंट था कोटा का बटन, इसको मार दिया गया था और इसकी लाश है वो पूरे कोटा में घुमाई गई थी, ठीक है। और फिर बाद में क्या हुआ था दोस्तों, करौली का शासक था राजा मदन पाल, इन्होंने दोस्तों मुक्त करवाया था राम सिंह सेकंड को, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो यहाँ पर इसमें बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आर टेट में यह प्रश्न पूछा गया था। छब्बीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय यहाँ के एजीजी यानी कि एजेंट टू गवर्नर जनरल कौन थे? एलएसए 2018 में यह प्रश्न पूछा गया है, बताइए।
राजस्थान में 1857 की क्रांति के समय यहाँ के एजीजी यानी कि एजेंट टू गवर्नर जनरल कौन थे? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों कौन? तो जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस। आगे देखिए इसमें 27 नंबर का प्रश्न है, अंग्रेजों ने अपनी शपथ भंग की है। अंग्रेजों ने अपनी शपथ भंग की है, क्या उन्होंने अवध पर अधिकार नहीं किया? अतः उन्हें यह अपेक्षा नहीं करनी चाहिए कि भारतीय अपनी शपथ का अनुपालन करेंगे। 1857 की क्रांति के संदर्भ में यह किसने कहा था? पटवार मुख्य परीक्षा 2016 में यह प्रश्न पूछा गया था। तो दोस्तों ये कहा था किसने? तो ये कहा था दोस्तों मोहम्मद अली बेग ने कहा था। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, मोहम्मद अली बेग ने कहा था ये। पटवार मुख्य भर्ती परीक्षा 2016 में पूछा गया प्रश्न है, इसलिए आपको ये देखिए ये प्रश्न है ये किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए हैं, इसलिए महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। सारे प्रश्न आपको देखने हैं। देखिए इतिहास में तात्या टोपे को फांसी देना ब्रिटिश सरकार का अपराध समझा जाएगा और आने वाली पीढ़ी पूछेगी कि इस सजा के लिए किसने स्वीकृति दी और किसने पुष्टि की, यह कथन किसने कहा था? दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बताइए ये किसने कहा था, ये अपने को यहाँ पर बताना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये कहा था दोस्तों कैप्टन सोवर्स ने। किसने कहा था? कैप्टन सोवर्स ने कहा था। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पटवार प्रारंभिक परीक्षा 2016 में दोस्तों ये प्रश्न पूछा गया था। ठीक है, और दोस्तों सीकर के एक सामंत थे जिनको टाटा टोपे को शरण देने के आरोप में फांसी की सजा है वो दी गई थी। सीकर में टाटा टोपे की छतरी भी है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। और दोस्तों नरवर के जागीरदार थे, उन्होंने दोस्तों टाटा टोपे को धोखे से पकड़वा दिया था और फिर दोस्तों टाटा टोपे को फांसी पर चढ़ा दिया गया था। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें उनतीस नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल राजस्थान में 1857 की क्रांति का केंद्र नहीं था? 1857 की क्रांति का केंद्र कौन सा नहीं था? यहां पर देखिए दोस्तों अजमेर था, अहुआ था, नीमच था, लेकिन जयपुर नहीं था। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। 2012 और 2009 में प्रश्न ये पूछा जा चुका है, जयपुर इसका राइट आंसर। आगे देखिए राजस्थान में 1857 के विद्रोह के प्रमुख केंद्र थे। 1857 के विद्रोह के प्रमुख केंद्र थे, इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कोटा और आउवा। कोटा और आउवा थे, ये प्रमुख केंद्र थे। तो यहाँ पर अपना इसमें डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर 2011 में पूछा गया प्रश्न है। आगे देखिए एजीजी जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस की सेना को आउवा के निकट 18 सितंबर 1857 को क्रांतिकारियों ने किस स्थान पर परास्त किया था? बताइए किस स्थान पर परास्त किया था, यह आपको यहां पर बताना है। तो दोस्तों यहां पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
तो वो स्थान था दोस्तों कौन सा? तो देखिए दो युद्ध हुए थे, एक तो हुआ था बिथोड़ा का युद्ध जो 8 सितंबर को हुआ था, और एक हुआ था चेलावास का युद्ध जो 8 सितंबर में आप 10 और जोड़ दीजिए कितना हो जाएगा, 18 सितंबर को। चेलावास का युद्ध है ये दोस्तों 18 सितंबर 1857 को हुआ था, ठीक है, 18 सितंबर 1857 को। तो यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। और ये इस युद्ध को दोस्तों काले गोरों का युद्ध भी कहते हैं। एक तरफ था दोस्तों जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस और पोर्टिकल एजेंट मेकमोसन, और दूसरी तरफ थे कुशाल सिंह चंपावत। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और इस युद्ध में कुशाल सिंह है वो जीत गया था और मेक मोशन को मार दिया गया था, ये आपको इसमें याद रखना है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के दौरान आवा के युद्ध में जोधपुर के किस पोर्टिकल एजेंट की हत्या की गई थी? तो किस पोर्टिकल एजेंट की हत्या की गई थी? अभी मैंने आपको बताया था मेक मोशन की ये हत्या की गई थी, ठीक है, चेलावास के युद्ध में मेक मोशन की हत्या कर दी गई थी जो जोधपुर का पोर्टिकल एजेंट था। और यहाँ पर जो पैट्रिक लॉरेंस था ये दोस्तों वहां से भाग गया था। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, भारत में, भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में जो भोजन सामग्री क्रांतिकारी संदेश के साथ गांवों में वितरित की जाती थी वह थी। भारत में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में जो भोजन सामग्री क्रांतिकारी संदेश के साथ गांवों में वितरित की जाती थी वह थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो थी दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है चपाती यानी कि रोटी। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पटवारी में ये प्रश्न पूछा गया था 2009 में। आगे देखिए, राजस्थान में ब्रिटिश सरकार का आधिपत्य स्थापित हुआ संधि के अंतर्गत, कौन सी संधि के अंतर्गत? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें 1817-18 की संधि के अंतर्गत। तो यहाँ पर अपना इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय यहाँ के एजीजी यानी कि एजेंट टू गवर्नर जनरल कौन थे? एलएसए 2018 में पूछा गया प्रश्न, जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस इसका राइट आंसर हो जाएगा। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर के महाराजा कौन थे? तो जोधपुर के महाराजा कौन थे? तो वो थे दोस्तों महाराजा तख्त सिंह। महाराजा तख्त सिंह ये जोधपुर के राजा थे। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। महिला सुपरवाइजर परीक्षा 2019 में यह प्रश्न पूछा गया था। आगे देखिए, अठारह सौ सत्तावन की, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में कोटा महाराव की सहायता के लिए किस राज्य ने सैनिक सहायता भेजी थी, बताइए। तो मैंने अभी आपको बहुत बताया था दोस्तों, कोटा का जो शासक था राम सिंह द्वितीय, उसको बंदी बना लिया गया था और उसको छुड़ाने के लिए करौली का शासक आया था। और करौली का शासक कौन था? तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था राजा मदनपाल। राजा मदनपाल ने दोस्तों राम सिंह सेकंड को मुक्त करवाया था। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है, करौली का शासक मदनपाल। ठीक है, देखिए 2019 में पूछा गया प्रश्न ये। आगे देखिए, जोधपुर राज्य के किलेदार को अठारह सौ सत्तावन में आवा में क्रांतिकारियों ने मौत के घाट उतार दिया था, वो कौन था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अनाड़ सिंह। अनाड़ सिंह इसका राइट आंसर हो जाएगा अनाड़ सिंह। ठीक है, यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। देखिए 2019 में पूछा गया प्रश्न है, अनाड़ सिंह इसका राइट आंसर। आगे देखिए, राजस्थान में आवा का विद्रोह किसके नेतृत्व में हुआ था? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए लवण निरीक्षक उद्योग विभाग 2018 में पूछा गया प्रश्न है, जयदयाल और मेहराब खां। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, कोटा में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व करता कौन था? राइट आंसर जयदयाल और मेहराब खान, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। देखिए कोटा की क्रांति में से सबसे ज्यादा प्रश्न पूछे गए हैं, आपको पता चल रहा होगा यहाँ पे 2019 में भी यह प्रश्न पूछा गया था। ठीक है, आगे देखिए इसमें 41 नंबर का प्रश्न है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन का प्रथम विद्रोह कहाँ हुआ था? यह हुआ था दोस्तों नसीराबाद छावनी में। कब हुआ था? तो मैंने अभी आपको बताया 28 मई अठारह सौ सत्तावन को हुआ था। राइट आंसर इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। देखिए वैज्ञानिक सहायक सीरम परीक्षा 2019 में पूछा गया प्रश्न है ये। आगे देखिए, 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को कौन से स्थान पर ठाकुर कुशाल सिंह की सेना ने जोधपुर की राजकीय सेना को पराजित किया था? अभी मैंने बताया था दोस्तों 18 सितंबर को तो चेलावास का युद्ध हुआ था, जिसको काले गोरों का युद्ध भी कहते हैं, ये हुआ था 18 सितंबर को। इससे ठीक 10 दिन पहले यानी कि 8 सितंबर को कौन सा युद्ध हुआ था? तो वो हुआ था दोस्तों बिठोड़ा का युद्ध। कौन सा युद्ध? बिथोड़ा का युद्ध। कहां पर पड़ता है ये बिथोड़ा? तो ये पाली में पड़ता है दोस्तों। यहां पर अपना इसमें राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन हो जाएगा सही उत्तर। देखिए इसमें दोस्तों क्या हुआ था, इसमें जोधपुर के थे कुशलराज सिंघवी और कैप्टन हीथकोट जो अंग्रेजों का सेनापति था, ये दोनों तो एक तरफ थे और दूसरी तरफ थे दोस्तों कुशाल सिंह चंपावत। और इस युद्ध में भी दोस्तों क्या हुआ था, कुशाल सिंह चंपावत की क्या हुई थी, जीत हो गई थी। और इस युद्ध में दोस्तों जोधपुर का जो किलेदार था ओनाड सिंह पंवार, वो मारा गया था। ठीक है, यह आपको इसमें याद रखना है। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर 2019 में यह प्रश्न पूछा जा चुका है। आगे देखिए, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन में पहला विद्रोह कब और कहाँ हुआ था? बताया था अभी आपको 28 मई अठारह सौ सत्तावन को नसीराबाद में, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय जोधपुर का महाराजा तख्त सिंह ने किसके नेतृत्व में सेना अजमेर भेजी? तो किसके नेतृत्व में दोस्तों सेना है वो अजमेर भेजी थी?
इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों किसके नेतृत्व में? अभी मैंने बताया था आपको दोस्तों, कुशल राज सिंघवी के नेतृत्व में सेना भेजी थी। बताया था ना जो बिथोड़ा का युद्ध हुआ था, इस बिथोड़ा के युद्ध में जोधपुर का था कुशल राज सिंघवी और कैप्टन हीथकोट, ये तो एक तरफ थे और दूसरी तरफ थे कुशाल सिंह चंपावत। तो यहां पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर, कुशल राज सिंघवी। ठीक है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। देखिए 2019 में पूछा गया प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान मेजर बट्टन और उसके दो पुत्र कहाँ मारे गए थे? तो ये मेजर बट्टन और उसके दो पुत्र कहाँ मारे गए थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कोटा में मारे गए थे। यहाँ पर अपने इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। और इन्हीं के साथ में एक डॉक्टर था, वो भी दोस्तों क्या हुआ था, मारा गया था। यह आपको इसमें विशेष तौर पर क्या करना है, याद रखना है। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें छियालीस नंबर का प्रश्न है, राजस्थान में 1857 की क्रांति का आरंभ किस स्थान से हुआ था? राइट आंसर नसीराबाद से हुआ था 28 मई को, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। राजस्थान के राजाओं में वह कौन सा एकमात्र शासक था जो अपनी सेना के साथ अठारह सौ सत्तावन के संग्राम में अंग्रेजों की सहायता हेतु राज्य से बाहर गया था? 2007 में यह प्रश्न पूछा गया था। बताइए, ये तो प्रश्न इंपॉर्टेंट है। राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बीकानेर का था शासक सरदार सिंह, ये बाहर गया था दोस्तों। राइट आंसर इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय राजस्थान में सैनिक छावनियां थी, छह सैनिक छावनी थी। मैंने आपको बताया था दोस्तों अभी कौन कौन सी, तो नसीराबाद, नीमच, देवली, एरिनपुरा, ब्यावर और खेरवाड़ा। ठीक है, यहाँ पर अपना right answer C number option हो जाएगा छह। आगे देखिए, यहाँ पर डूंगर जी व जमार जी किस जिले के थे? डूंगर जी और जमार जी कौन से जिले के थे? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सीकर के थे। यहाँ पर सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। बिथोड़ा नामक स्थान संबंधित है, तो बिथोड़ा नामक स्थान है वो संबंधित है, तो ये कहाँ पर पड़ता है? पाली में पड़ता है और ये अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित है, युद्ध हुआ था बिथोड़ा का। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, आवा का विद्रोही ठाकुर कौन था? आवा का विद्रोही ठाकुर कौन था? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कुशाल सिंह चंपावत, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें निम्नलिखित में से राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन में प्रथम विद्रोह कौन सा था? तो नसीराबाद था, यहाँ पर बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। देखिए अठारह सौ सत्तावन में कोटा का विद्रोह का नेता कौन था? मेहराब खां। देखिए इतनी देर जो अपन ने अभी तक है ये प्रश्न तीसरी बार आ रहा है और जिसमें दो बार तो ऑप्शन में सिर्फ और सिर्फ जयदयाल ही था, मेहराब खां नहीं था। अब की बार दोस्तों 2010 में ये प्रश्न पूछा गया था और मेहराब खां दे दिया, इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर।
आगे देखिए इसमें अठारह सौ सत्तावन में आहवा के किस ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट की हत्या की गई थी? अठारह सौ सत्तावन में आहवा में किस ब्रिटिश पॉलिटिकल एजेंट की हत्या की गई थी? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों कैप्टन मेक मोशन, कैप्टन मोक मेसन की हत्या की गई थी। तो यहाँ पर बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे देखिए इसमें अंग्रेज राजपूत राज्यों में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने में सफल रहे, क्योंकि अंग्रेज राजपूत राज्यों में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने में सफल रहे क्योंकि दोस्तों इसका प्रमुख कारण यही था कि स्थानीय शासकों ने क्रांतिकारियों का साथ नहीं दिया, ठीक है, स्थानीय शासकों ने क्रांतिकारियों का साथ नहीं दिया और जो शिक्षित मध्यम वर्ग के जो लोग थे, ठीक है, इन्होंने तटस्थता बनाए रखी, न तो क्रांतिकारियों का साथ दिया और न ही अंग्रेजों का साथ दिया, ठीक है। ये आपको इसमें याद रखना है। तो यहाँ पे समर्थन करना ये तो गलत ही दे रखा है, यहाँ पर अपना ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों व जोधपुर की सेना को पराजित करने वाला था, तो वो कौन था? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों आवा के ठाकुर कुशाल सिंह। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। और वो युद्ध कौन सा था? बिथोड़ा का युद्ध था। यहाँ पर देखिए उन्नीस सौ तिरानवे में यह प्रश्न पूछा गया है। सत्तावन नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्नलिखित में से किसने राजपूताना की देसी रियासतों के साथ 1817-18 की अधीनस्थ संधि की बातचीत की थी? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों किसने, तो वो की थी चार्ल्स मेटकॉफ ने। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। 2018 और 2019 में यह प्रश्न पूछा गया है, चार्ल्स मेटकॉफ। अट्ठावन नंबर प्रश्न है, 1818 ईस्वी में कंपनी की ओर से राजपूत राज्यों से संधि करने वाला अधिकारी था, तो वो संधि करने वाला अधिकारी कौन था? वो था दोस्तों Charles Metcalfe. B number option सही उत्तर। महिला पर्यवेक्षक 2015 में पूछा गया प्रश्न। देखिए करौली राज्य और अंग्रेजों के मध्य संधि कब हुई थी? करौली राज्य और अंग्रेजों के मध्य संधि कब हुई थी? ये हुई थी दोस्तों 9 नवंबर 1817 को। 9 नवंबर 1817 को ये संधि हुई थी, ठीक है। 2018 में पूछा गया प्रश्न, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए भरतपुर व अलवर ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि की थी, कब की थी? ये की थी दोस्तों सितंबर नवंबर दो हजार, सॉरी सितंबर नवंबर 1803 में। सितंबर नवंबर 1803 में दोस्तों भरतपुर व अलवर ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ में संधियां की थी। तो यहाँ पर इसमें बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। लैब असिस्टेंट 2016 में यह प्रश्न पूछा गया है। आगे देखिए राजस्थान में ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ संधि करने वाला अंतिम राज्य था, तो वो अंतिम राज्य कौन सा था? वो था दोस्तों इसमें सिरोही, ठीक है, सिरोही है ये अंतिम राज्य था। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। 2011 में यह प्रश्न पूछा गया। आगे देखिए राज्य में प्रथम विस्तृत रक्षात्मक सहायक संधि किस राज्य ने की थी? राज्य में प्रथम विस्तृत रक्षात्मक सहायक संधि किस राज्य ने की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अलवर ने। तो यहाँ पर इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा अलवर ने।
आगे देखिए, अंग्रेजों से संधि करने वाला राजस्थान का प्रथम राज्य था। अंग्रेजों से संधि करने वाला राजस्थान का प्रथम राज्य था, इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों कोटा। तो यहाँ पर इसमें देखिए जयपुर, जोधपुर, उदयपुर, इनमें से कोटा सबसे पहला था, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही। देखिए 1817-18 ईस्वी के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी रियासत प्रथम थी जिसने अंग्रेजों के साथ संधि की थी? बताइए, 2018 में यह प्रश्न पूछा गया है, इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है करौली। तो यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अंग्रेजों के साथ में संधि की थी तो किसने की थी? तो करौली ने की थी। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। कब की थी? तो ये 9 नवंबर 1817 को की थी। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए, मेवाड़ व अंग्रेजों के मध्य संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। कब किए गए थे? मेवाड़ व अंग्रेजों के मध्य संधि पर हस्ताक्षर कब किए गए थे? सही उत्तर हो जाएगा वो है 13 जनवरी 1818 को। 13 जनवरी 1818 को ये संधि हुई थी। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, नीमच छावनी में विद्रोह होने के बाद वहां पर उपस्थित ब्रिटिश अधिकारी व परिवारजन भागकर कहां गए? नीमच छावनी में विद्रोह होने के बाद वहां उपस्थित ब्रिटिश अधिकारी व परिवारजन है वो भागकर कहां गए थे? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये भागकर गए थे कहां पर? मेवाड़ में। तो यहां पर ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों नीमच में एक सैनिक था जिसका नाम था मोहम्मद अली बेग। इन्होंने कर्नल एबोट के सामने वफादारी की प्रतिज्ञा करने से मना कर दिया था। ठीक है, और 3 जून अठारह को हीरा सिंह नाम के सैनिक के नेतृत्व में यहां पर नीमच में क्रांति हो गई थी। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो यहां पर इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर, मेवाड़। आगे देखिए, नसीराबाद छावनी के तुरंत बाद राज्य की किस छावनी ने सॉरी किस छावनी के सैनिकों ने अंग्रेजों के विरुद्ध क्रांति का आगाज किया था? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो है देखिए नीमच छावनी। नीमच छावनी ने नेतृत्व क्रांति की शुरुआत की थी। ठीक है, देखिए सबसे पहले हुई थी जो क्रांति की शुरुआत राजस्थान में 28 मई को हुई थी नसीराबाद में, और इसके बाद में दोस्तों 3 जून को हुई थी कहां पर है? तो ये नीमच में हुई थी। तो यहां पर दूसरा नंबर का इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन नीमच छावनी। आगे देखिए, 20 जनवरी अठारह को किस अंग्रेज सैन्य अधिकारी के नेतृत्व में सेना आवा के क्रांतिकारियों के विरुद्ध भेजी गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कर्नल होम्स के। कर्नल होम्स के नेतृत्व में दोस्तों ये सेना भेजी गई थी, यह आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, और होम्स ने आवा पर अधिकार कर लिया था और सुगाली माता की मूर्ति को दोस्तों उठाकर ये ले चला लेकर चला गया था। ठीक है, यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, एक नाम और आपको याद रखना है, एक तो था दोस्तों कर्नल होम्स और इसके साथ में थे दोस्तों एक हंसराज जोशी। इन्होंने दोस्तों आहवा पर आक्रमण किया था। यहां पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए अठारह सौ सत्तावन में, देखिए राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का सबसे प्रभावी व मजबूत विद्रोह कोटा में हुआ। कोटा में क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? मैंने अभी आपको बताया था दोस्तों कब हुई थी, तो ये 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को हुई थी। 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को ये क्रांति हुई थी जयदयाल व मेहराब खां के नेतृत्व में। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सत्तर नंबर प्रश्न है, राजस्थान में एजीजी का कार्य कार्यालय कब स्थापित किया गया था? यह किया गया था दोस्तों उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ बत्तीस में। अठारह सौ बत्तीस में एजीजी का जो कार्यालय है, ठीक है, ये दोस्तों राजस्थान में पहली बार इसका जो कार्यालय है यानी कि मुख्यालय अजमेर बनाया गया था। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय राजस्थान के एजीजी कौन थे? Patrick Lawrence, A number option बिल्कुल सही। सहायक संधि की नीति का जन्मदाता किसे कहा जाता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, सही उत्तर हो जाएगा लॉर्ड वेवेजली को। तो यहां पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर लॉर्ड वेवेजली को। आगे देखिए राजस्थान की किस रियासत ने सर्वप्रथम अंग्रेजों से सहायक संधि की? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों यहां पर देखिए सहायक संधि की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है, तो वो थी दोस्तों इसमें भरतपुर। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। देखिए एक तो अधीनस्थ संधि होती थी और एक है सहायक संधि। तो सहायक संधि भरतपुर ने की थी दोस्तों। यहां पर अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन राइट आंसर भरतपुर। आगे देखिए इसमें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजपुताना की किस रियासत के शासक की स्थिति अपने दुर्ग में बंदी के समान हो गई थी? राइट आंसर हो जाएगा कोटा का शासक था राम सिंह सेकंड, उसको नजरबंद कर दिया गया था। ये नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए टाटा टोपे को किस व्यक्ति ने विश्वासघात कर अंग्रेजों के हाथों पकड़वा दिया था? वो थे दोस्तों नरवर के जागीरदार थे मानसिंह नरूका। इन्होंने दोस्तों टाटा टोपे को धोखे से पकड़वा दिया था। तो इसमें right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राजस्थान की कौन सी रियासत ने सर्वप्रथम नवंबर 1817 को गवर्नर जनरल लॉर्ड होर्डिंग्स की आश्रित पार्थक्य की नीति के अधीन अपनी स्वतंत्रता अंग्रेजों के पास गिरवी रख दी थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों करौली। तो यहां पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। ठीक है, ये अधीनस्थ संधि थी जो करौली ने की थी नवंबर अठारह सौ सत्रह में।
और जो सहायक संधि की थी वो भरतपुर ने सबसे पहले की थी, ठीक है। तो ये अलग अलग होते हैं अधीनस्थ और सहायक संधि। यहाँ पर इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए इसमें राजस्थान का प्रथम स्वतंत्रता सेनानी जिसे अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेजों ने फांसी पर लटकाया था, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अमरचंद बांठिया। इसको दोस्तों राजस्थान का पहला शहीद भी कहा जाता है और राजस्थान का दूसरा भामाशाह भी कहते हैं इसे। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में सर्वाधिक सुनियोजित और सुनियंत्रित विप्लव किस रियासत में हुआ था? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कोटा में हुआ था ये। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। आगे देखिए राजस्थान की कौन सी रियासत में मुस्लिम शासन था? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा टोंक में। टोंक में मुस्लिम रियासत थी दोस्तों। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, याद रखना, ठीक है, टोंक, बी नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का आगाज कहाँ हुआ था? तो यह नसीराबाद छावनी में हुआ था। बी सॉरी डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। राजस्थान में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के प्रारंभ होने से पूर्व अजमेर की सुरक्षा का भार किस रेजिमेंट पर था? तो अजमेर की सुरक्षा का भार है वो किस रेजिमेंट पर था? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री पर था दोस्तों ये भार। तो इसमें सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और उसके बाद में तो तीसवीं नेटिव इन्फेंट्री आ गई थी इसकी सहायता के लिए, तो इसमें C number option right answer. आगे देखिए निम्न में से अंग्रेजों का कौन सा बर्ताव अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का मूल कारण था? तो मूल कारण था वो क्या था? तो देखिए अंग्रेजों का शोषणपूर्ण व्यवहार, आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप, सामंतों के अधिकारों पर कुठाराघात, ये सारे ही थे कारण। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। तिरासी नंबर प्रश्न इसमें देखिए कोटा राज्य की सेना के किस सैनिक पदाधिकारी एवं प्रमुख क्रांतिकारी ने सन अठारह सौ सत्तावन की स्वतंत्रता क्रांति में कोटा के क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया था? तो दोस्तों पता चल गया होगा आपको, यहाँ पे रिसालदार मेहराब खां पठान, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए अपनी हस्तक्षेप की नीति के तहत अंग्रेज सरकार ने महारावल जसवंत सिंह को अपदस्थ कर किसे डूंगरपुर का शासक नियुक्त किया? अपनी हस्तक्षेप की नीति के तहत अंग्रेज सरकार ने महारावल जसवंत सिंह को अपदस्थ कर किसे डूंगरपुर का शासक नियुक्त किया? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों दलपत सिंह को डूंगरपुर का शासक है वो नियुक्त किया था। यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में सर्वाधिक भीषण और व्यापक विप्लव किस रियासत में हुआ था? सर्वाधिक भीषण और व्यापक विप्लव किस रियासत में हुआ था? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों कोटा। या देखिए कोटा में ही दोस्तों सुनियोजित और सुनियंत्रित विप्लव हुआ था, ठीक है, और सर्वाधिक भीषण भी यही हुआ था, ठीक है, और व्यापक विप्लव भी हुआ था। तो यहाँ पर कोटा इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर छावनी के किस भारतीय सैनिक ने विद्रोह कर अंग्रेज सैनिकों को गोली मार दी थी? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन? मंगल पांडे। तो इसमें ए नंबर का option right answer Mangal Pandey. आगे देखिए, शेखावाटी ब्रिगेड कब स्थापित की गई? शेखावाटी ब्रिगेड है ये दोस्तों 1835 में स्थापित की गई थी। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, अंग्रेजों द्वारा 1838 में अपने कृपापात्र मदन सिंह झाला के लिए कोटा राज्य का विभाजन कर किस नए राज्य की स्थापना की? राइट आंसर हो जाएगा कोटा राज्य का विभाजन करके दोस्तों झालावाड़ राज्य की स्थापना की थी। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? भारत का गवर्नर जनरल कौन था? राजस्थान का तो पैट्रिक लॉरेंस था, भारत का कौन था? तो भारत का था दोस्तों लॉर्ड केनिंग। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर लॉर्ड केनिंग। देखिए नब्बे नंबर का प्रश्न है, साधु सीताराम दास निम्नलिखित में से किस आंदोलन से संबंधित थे? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित थे। तो इसमें C number option right answer. ये कुछ प्रश्न है वो किसान आंदोलन और जनजाति आंदोलन से संबंधित है। देखिए मेवाड़ पुकार, मेवाड़ पुकार क्या था? तो दोस्तों मोतीलाल तेजावत द्वारा तैयार एक मांग पत्र था जो महाराणा मेवाड़ को प्रस्तुत किया गया था, ठीक है। A number option right answer हो जाएगा। कॉलेज व्याख्याता परीक्षा 2014 में पूछा गया प्रश्न है। आगे देखिए, मेवाड़ भील कॉर्प किस वर्ष स्थापित की गई थी? अभी मैंने आपको बताया था मेवाड़ भील कॉर्प की जो स्थापना है वो दोस्तों कब हुई थी? तो ये 1841 में हुई थी दोस्तों, ठीक है, 1841 में। यहाँ पर देखिए ऑप्शन में है वो आ, ये अठारह सौ सैंतीस है, वो दोस्तों इसमें गलत दे रखा है। यहाँ पर देखिए मेवाड़ भील कॉर्प की जो स्थापना है वो 1841 में हुई थी, आप इसको काट के 1841 कर देना, ठीक है। ये कॉलेज व्याख्याता परीक्षा 2014 में पूछा गया प्रश्न है। आगे देखिए इसमें दक्षिण राजस्थान में भगत आंदोलन का संस्थापक कौन था? कौन था? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों, बताइए कौन था? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें गोविंद गिरी, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, 2007 में पूछा गया प्रश्न है। आगे देखिए, व्यक्ति जिसने दूधवा खारा के किसान आंदोलन में महत्वपूर्ण योगदान दिया, वह व्यक्ति जिसने दूधवा खारा के किसान आंदोलन में महत्वपूर्ण योगदान दिया उसका नाम था दोस्तों हनुमान सिंह। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा हनुमान सिंह। याद रखना, बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये, हनुमान सिंह। आगे देखिए, स्वतंत्रता सेनानी विजय सिंह पथिक का वास्तविक नाम क्या था? विजय सिंह पथिक का वास्तविक नाम क्या था? राइट आंसर हो जाएगा भूप सिंह। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर भूप सिंह। आगे देखिए, बेंगू किसान आंदोलन किस वर्ष में शुरू हुआ था? राइट आंसर हो जाएगा बेंगू किसान आंदोलन है ये किस वर्ष में शुरू हुआ था?
इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों 1921 में ये शुरू हुआ था। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें निम्नलिखित में से किसने अमरदास वैरागी छंदम नाम रखकर अपना अधिकांश समय मालवा और वांगर के क्षेत्र में व्यतीत किया? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें जोरावर सिंह बारहठ है। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, जोरावर सिंह बारहठ। आगे देखिए, एक ही आंदोलन के नेता कौन थे जो 1920 में वर्तमान राजस्थान और गुजरात के आदिवासी बहुल सीमा क्षेत्रों में आंदोलनरत थे? बताइए, एक ही आंदोलन के नेता कौन थे? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें मोतीलाल तेजावत। तो यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। देखिए राजस्थान पुलिस में यह प्रश्न पूछा गया है। आगे देखिए, राजस्थान के बांसवाड़ा जिले में मानगढ़ को क्यों जाना जाता है? मानगढ़ को क्यों जाना जाता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों आदिवासियों का अंग्रेजों द्वारा दमन है, ये मानगढ़ पर हुआ था और इसलिए मानगढ़ को जाना जाता है। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, बिजोलिया किसान आंदोलन के दौरान 1922 के समझौते के प्रति बिजोलिया जागीरदार का रवैया क्या था? तो बिजोलिया जागीरदार का रवैया क्या था? तो वो था दोस्तों लागू करने से मना किया था, लागू करने से मना किया था। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको 1857 की क्रांति से संबंधित ये प्रश्न है वो कंप्लीट करवा दिए हैं। प्रश्न आपको कैसे लगे कमेंट में जरूर बताएं, और अगर आपने पिछले जो टॉपिक वाइज क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, टॉपिक वाइज टॉप क्वेश्चन के नाम से वहां फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहां जाकर पिछली क्लासें हैं वो जरूर देखें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।